आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान थादे परदार्तों की महंगाई आस्मान पर है, तेल से लेकर अनाच तक के दाम में तेजी है इस सब के बीच, दाल और दलन के दाम लोगों को राहत दे रही है बीते वर्च में महंगाई के लिए परेशान कर रही दाले अभी एक रेंज में बिक रही है All India दाल में असोसियेशन के अधियेश, सुरेश अगरवाल के अनुसार, जादतर दलन अभी समर्थन मूले से नीचे बिक रही है सरकार की आयात नीती भी दलन के मामले में अस्थिर है असोसियेशन ने सरकार को पत्र लिखा है कि दलनों का नियूंतम समर्थन मूले बढ़ाना जाना चाहिए दलन का बजार अभी महंगाई से बचा हुआ है कारण है कि बीते दिनों दलन का उत्पादन वे आयात दोनों अच्छे रहे है इस बीच दक्चिन अफरीकी देशों से भारती सरकार ने दलन खरीदी का करार और बढ़ा दिया है इस साल चार लाक मेर्टिक टन दलन खरीदा जाएगा इस से देश में तुर की आपूर्थी भी बनी हुई है इसलिए दाल और दलन के दाम सीमित दैरे में बने हुई है इधर बर्मा में लोकल खरीदारों की एक एका एक डिमांड जोर पकड़ने से कीमतों में सुधार देखने को मिला है बर्मा के स्थानिय बजार में 5 से 10 डॉलर की तेजी आकर उड़द FAQ 835 डॉलर और SQ 920 डॉलर प्रती टन CNF हो गए दरसन निर्यात को को भारत में दलन निर्यात के लिए बिलिंग की तिथी 31 मार्च 2022 तक टैग की है इस वजा से वहां तेजी को सपोर्ट मिल रहा है फ्रेश दूद और सबजी के लिए अब घंटों इंदजाद में बिग बिलिस पर आउडर करें और 10 मियट में पाएं अपने गर फ्रेश दूद और सबजी तुरंट डाउलोड करें बिग बिलिस एप खुशियों की अपनी दुखा